आज के लेक्चर में हम chapter-5 के Exercise-5F सॉल्व करेंगे। 5F क्या है? एज पर बेस्ड क्वेश्चन है इसमें। यहाँ पर हमें फोर्थ क्वेश्चन से सॉल्व करना है। 4 years ago a father's age was square of his daughter's age. 9 years hence his age will be 2 more than thrice his daughter's age. Find their present age. तो हम क्या करते हैं, एज वाले क्वेश्चन में पहले टेबल बनाते हैं। तो यहाँ पर हो गई प्रेजेंट एज और यहाँ कौन कौन है, फादर है और उसकी डॉटर, फादर और डॉटर। तो यहाँ पर हम लेट करते हैं कि प्रेजेंट एज डॉटर की अगर एक्स है तो फादर की भी कुछ एज होगी, हम उसको वाई लेते हैं। डॉटर की एक्स लिया हमने और फादर की वाई, ये हो गई दोनों की प्रेजेंट एज। अब यहाँ क्या कह रहा है, 4 इयर्स एगो, तो 4 इयर्स एगो की देखते हैं। 4 इयर्स एगो यानी 4 साल पहले, 4 साल पहले डॉटर की एज क्या रही होगी, अभी एक्स है तो 4 साल पहले एक्स माइनस फोर, अभी वाई है 4 साल पहले वाई माइनस फोर। फिर आगे क्या है, 9 इयर्स हेंस, 9 ईयर हेंस मतलब कि 9 इयर्स बाद, बाद में यानी फ्यूचर में। तो यहाँ पर y प्लस नाइन और यहाँ x प्लस नाइन। अभी आप 15 के हैं तो 5 इयर्स बाद 20 के हो जाएंगे, यानी 15 प्लस 5 किया। उसी तरीके से अभी x है, 9 इयर्स बाद x प्लस 9, ये आ गया समझ में। अब देखिए यहाँ क्या कह रहा है, क्वेश्चन बनाएंगे यहाँ से। 4 years ago a father's age was square of his daughter age. Daughter की एज का फादर क्या है, स्क्वायर है। डॉटर की एज का फादर क्या है, स्क्वायर है। डॉटर की एज का फादर स्क्वायर है। अब इक्वेशन बनाना है तो इक्वल दिखाना पड़ेगा। y माइनस फोर ये फादर की एज है, ये डॉटर की एज है, 4 साल पहले हैं दोनों। तो यहाँ पर फादर क्या है, स्क्वायर है। फादर क्या है, स्क्वायर है। अब इक्वल दिखाना है तो स्क्वायर किधर लगेगा, इस साइड लगेगा, क्योंकि ये स्क्वायर है पहले से ही। इधर स्क्वायर लगा देंगे तो और बड़ा हो जाएगा। जैसे हम देखें, मान लीजिए डॉटर 5 की रही होगी, यहाँ पर ये 5 है तो यहाँ ये 25 है। 4 साल पहले डॉटर 5 का, 5 की तो फादर 25 का।
ये है। अब दोनों को इक्वल दिखाना है तो क्या करेंगे, स्क्वायर डॉटर की एज में लगाएंगे ना, तो यहाँ पर हमने लगाया। समझ में आया? अब ये हो गई पहली इक्वेशन। अब देखिए second equation, 9 years hence his age will be 2 more than thrice his daughter's age. यानी अगर डॉटर की एज का हम 3 टाइम्स कर दें, थ्राइस यानी 3 टाइम्स, 3 टाइम्स कर दें तो फादर की एज क्या हो जाती है, 2 इयर्स ज़्यादा हो जाती है। 9 इयर्स में ये y प्लस 9 है और ये x प्लस 9, ठीक है, ये डॉटर की एज, ये फादर की एज। अगर इसे 3 टाइम्स कर देते हैं तो जैसे हमने कर दिया, 3 टाइम्स कर दिए तो ये क्या हो गया, 2 इयर्स ज़्यादा हो गया। अब दोनों को इक्वल दिखाना है हमें। जैसे ही हमने 3 टाइम्स किया ये 2 इयर्स ज़्यादा हो गया, ज़्यादा हो गया ना 2 इयर्स, तो यहाँ हमें इक्वल दिखाना है तो 2 किधर ऐड करेंगे, इस साइड। क्यों? देखिए जैसे ही हमने 3 टाइम्स किया डॉटर की एज का, ये 2 इयर्स ज़्यादा हो गया, 2 इयर्स ज़्यादा हो गया। अगर 2 इधर ऐड कर देंगे तो ये और ज़्यादा हो जाएगा। हमें क्या करना है, इक्वल दिखाना है, इसलिए यहाँ पर 2 ऐड किए। ये सेकेंड इक्वेशन हो गई। सॉल्व करें, ये समझ में आया ना? सॉल्व करें इसे तो y plus 9, three x twenty seven plus two, three x plus twenty nine, ये प्लस में उधर गया माइनस में, y is equal to three x plus twenty, ये यहाँ पर हो गया। अब देखिए सेकेंड इक्वेशन से हमने सॉल्व किया, y की वैल्यू आ गई थ्री एक्स प्लस ट्वेंटी। जब हम quadratic equation बनाते हैं वहाँ सिर्फ एक वेरिएबल होता है, और यहाँ पर देखिए एक x एक y दो वेरिएबल है, तो y की जगह हम लिख देते हैं थ्री एक्स प्लस ट्वेंटी। यहाँ पर देखिए तो यहाँ लिख देंगे three x plus twenty minus four is equal to x minus four, x minus four का होल स्क्वायर यानी a square plus b square minus four two जा एट एक्स, ये हो गया। और quadratic equation में एक साइड जीरो रहता है, a x square plus b x plus c is equal to zero, तो इधर की सारी चीज़ें उधर ले जाएंगे, इधर बचेगा जीरो, तो x square plus sixteen minus eight x, ये प्लस में उधर गया माइनस में, ये प्लस में उधर गया माइनस में, ये माइनस में उधर गया प्लस में, ये चीज़ हो गया। ये एक्स स्क्वायर एट और थ्री इलेवन हो जाएगा, सिक्सटीन प्लस फोर क्या होगा? Twenty, twenty minus twenty zero, तो सिर्फ यही बचा x square minus eleven x. X square minus eleven x क्या आ गया? जीरो आ गया। यहाँ एक्स यहाँ एक्स तो कॉमन है तो कॉमन ले लेते हैं, ये यहाँ पर हो गया। और अगर ए इंटू बी ज़ीरो रहता है तो यहाँ पर या तो ए ज़ीरो होगा या तो बी ज़ीरो होगा, ये दोनों मल्टीप्लाई में और इधर ज़ीरो, तो या तो यहाँ पर एक्स ज़ीरो होगा या एक्स माइनस इलेवन ज़ीरो होगा। यहाँ से एक्स की वैल्यू आ गई इलेवन और यहाँ से आ गई ज़ीरो। अब देखिए एज है ये, एक्स की वैल्यू क्या है, ए एक्स क्या है, एज है ना, तो एज ना तो कभी नेगेटिव होगा और ना ही ज़ीरो होगा, तो ये तो कैंसिल हो गया। एक्स की वैल्यू यहाँ से क्या आई, इलेवन ईयर्स। क्या आई यहाँ पर, इलेवन ईयर्स। हमें फाइंड करना है find their present ages, age present age find करनी है। तो डॉटर की एज यहाँ पर क्या आ गई, इलेवन, और फादर की एज यहाँ से आ जाएगी y three into eleven plus twenty, thirty three plus twenty, fifty three. क्या आ गई, फिफ्टी थ्री। डॉटर की आ गई इलेवन और फादर की आ गई फिफ्टी थ्री। समझ में आया? नोट कर लीजिए। फिफ्थ क्वेश्चन है, Mrs S Rao has two sons. At present her age is equal to the sum of the squares of their ages. 17 years hence she will be twice her older son's age. Find the present ages of her sons if their age difference is 1 year. देखिए यहाँ पर एक मिसेस राव हैं, उनके दो सन हैं, तो यहाँ पर लिख लेते हैं मिसेस एस राव और दो सन हैं, तो एक बड़ा होगा और एक छोटा, क्योंकि यहाँ पर डिफरेंस दिया हुआ है दोनों का 1 ईयर। तो यहाँ पर हम सन 1 लिखते हैं, यानी ये बड़ा वाला है, सन 2 लिखते हैं, ये छोटा वाला है, ये बड़ा वाला सन है, ये छोटा वाला। अब प्रेजेंट एज यहाँ पर लिखें तो प्रेजेंट एज हम लेट करते हैं कि एस राव की एज मान लीजिए एक्स होगी, पहले वाले सन की वाई और दूसरे वाले सन की जेड। ये प्रेजेंट एज हमने लेट किया। अब देखिए क्या कह रहा है, at present age her age is, her age यानी उसकी age is equal to sum of their squares of their ages. ये देयर यहाँ पर सन के लिए कहा गया है। तो यहाँ क्या है कि एस राव की जो एज है, एस राव की एज है is equal to the squares, square करना है, स्क्वायर्स का सम, क्वेश्चन समझ में आया ना? At present her age is equal, her age is equal to the sum of their squares of their ages. इन दोनों का स्क्वायर्स, इन दोनों स्क्वायर्स का सम क्या है? मदर का एज है। ये चीज समझ में आया ना? पहली इक्वेशन ये हो गई, और यहाँ पर दिया हुआ है their age, age difference is 1 year, यानी y माइनस z क्या है? 1 ईयर। Y बड़ा है, ये छोटा, ये यहाँ पर हो गया दूसरी इक्वेशन। और यहाँ क्या कह रहा है? 17 ईयर्स हेंस, यानी 17 ईयर्स हेंस, यानी 17 ईयर्स बाद, फ्यूचर की बात हो रही है। 17 ईयर्स बाद, अभी आप 15 के हैं, 5 ईयर्स बाद 20 के हो जाएंगे। उसी तरीके से अभी x की है तो 17 ईयर्स में x प्लस 17, अभी ये y का है y प्लस 17, अभी ये z है 17 ईयर्स बाद z प्लस 17 हो जाएगा। ये 17 ईयर्स की एज आ गई। यहाँ पर देखिए 17 years hence she will be twice her older son, यानी बड़े वाले सन, यानी y के लिए कह रहा है कि बड़े वाले सन से 17 इयर्स बाद she will be twice her older son. Older son का ये क्या हो जाएगी? 2 टाइम्स हो जाएगी, ट्वाइस यानी 2 टाइम्स। तो बड़े वाले, ये बड़ा वाला सन है, क्या होगी 17 इयर्स में? इसकी सेवन, वाई प्लस 17 और ये मदर की एक्स प्लस 17, ये यहाँ पर है। यहाँ कह रहा है कि अगर हम, अगर हम सन की एज को 2 टाइम्स कर देते हैं, सन की एज को हमने 2 टाइम्स किया तो मदर की एज 2 years, 17 years, she will be twice her older son. हाँ, तो यहाँ क्या कह रहा है, यहाँ पर ये चीज देखिए फिर से, 17 years hence she will be twice her older son, बड़े वाले सन का ये 2 टाइम्स हो जाएगी। 17 इयर्स बाद एस राव क्या हो जाएगी? 2 टाइम्स हो जाएगी अपने सन का, 2 टाइम्स हो गई। 17 इयर्स बाद ये मदर क्या हो गई? 2 टाइम्स हो गई। अब हमें इक्वल दिखाना है तो 2 टाइम्स किधर करना पड़ेगा? छोटे वाले की तरफ। ये 2 टाइम्स ऑलरेडी है, अगर इधर 2 मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये और बड़ा हो जाएगा। हमें क्या करना है? इक्वल करना है। ये चीज समझ में आ रहा है ना? हमें इक्वल करना है। जैसे मान लीजिए सेवनटीन ईयर्स बाद कुछ भी एज लेट, लेट कर सकते हैं। मान लीजिए ये फाइव और ये क्या हो जाएगी टेन, क्योंकि टू टाइम्स यानी फाइव इंटू टू टेन, ये फाइव तो ये टेन। अब इक्वल दिखाना है तो टू टाइम्स किधर करना पड़ेगा, छोटे वाले की तरफ। ये चीज़ समझ में आया? ये रही हमारी थर्ड इक्वेशन, ये यहाँ पर। अब सॉल्व करते हैं इसमें से, तो यहाँ पर देखिए थर्ड इक्वेशन सॉल्व करें तो यहाँ x प्लस सेवनटीन, यहाँ हो जाएगा टू वाई और ये हो गया थर्टी फोर। ये प्लस में उधर गया माइनस में हो जाएगा। इसको यहाँ पर लिखते हैं तो x is equal to two y plus thirty four minus seventeen, यहाँ से आ जाएगा two y plus seventeen. X की वैल्यू क्या आ गई, टू वाई प्लस सेवनटीन। यहाँ से देखिए y minus z is equal to one, तो y की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगी, या z की निकाल लें तो z की क्या आ जाएगी, ये माइनस में उधर गया प्लस में, तो यहाँ पर हो गया, और ये प्लस में इधर आया माइनस में, तो y माइनस वन। समझ में आया ना? तो x की ये आ गई, z की ये आ गई, ठीक है। अब पहली इक्वेशन क्या है, x is equal to y square plus z square है। हमें यहाँ पर तीन वेरिएबल है, अब हमें क्या करना है, सिर्फ एक वेरिएबल चाहिए, क्योंकि एक वेरिएबल आ जाएगा वो quadratic equation, और quadratic equation बना तो हमें सॉल्व करना आता है। X की जगह क्या लिखेंगे, टू वाई प्लस सेवनटीन लिख देते हैं, two y plus seventeen, y y लिखा हुआ है, z की जगह y minus one, y minus one, ये हो गया। अब देखिए एक ही वेरिएबल है ना हर जगह, तो अब सॉल्व करते हैं। Two y plus seventeen y square y minus one का होल स्क्वायर यानी a square plus b square plus sorry minus two y, ये हो जाएगा। यहाँ हो गया two y square minus two y plus one, ये प्लस में सब उधर जाएंगे तो इधर हो जाएगा जीरो और उधर हो जाएगा माइनस टू वाई, ये माइनस सेवेंटीन, यहाँ जीरो, ये हो गया two y square minus two y minus two y minus four y minus seventeen plus one तो minus sixteen is equal to zero. यहाँ यहाँ तीनों जगह टू कॉमन है तो टू को कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ y square minus two y minus eight is equal to zero.
ज़ीरो ये मल्टीप्लाई में उधर जाएगा डिवाइडेड में, तो ज़ीरो डिवाइडेड बाय कोई भी नंबर होगा क्या आएगा, ज़ीरो ही आएगा। तो यहाँ से हमारी इक्वेशन आ गई y square minus two y minus eight is equal to zero. ये क्या है, ये यहाँ पर हो गया y square minus two y minus eight is equal to zero, ये quadratic equation में बन गया। अब इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर लिखते हैं क्या है, y square minus two y minus eight is equal to zero. आप चाहे फैक्टराइजेशन मेथड से या फॉर्मूले मेथड से कर सकते हैं। इसे फैक्टराइजेशन से करें तो देखिए फैक्टराइजेशन में ए इंटू सी करते हैं, क्या करते हैं, ए इंटू सी। ए यहाँ पर है वन, सी क्या है एट, ए क्या है प्लस, सी क्या है माइनस, प्लस माइनस माइनस होता है, यानी इन दोनों को हमें सब्ट्रैक्ट करके क्या लाना है, टू लाना है। बी के पहले यानी टू के पहले प्लस हो या माइनस हमें नहीं देखना, हमसे क्या मतलब है कि इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करके हमें टू लाना है। सब्ट्रैक्ट करें, क्या टू आ रहा है, नहीं आ रहा है, तो अब क्या करें, एट को कर सकते हैं four into two, four into one into two. और जब भी हम चेक करते हैं तो हमेशा दो ही नंबर होने चाहिए। यहाँ पर तीन है तो तीन को क्या करें, किसी एक से मल्टीप्लाई कर ले, तो फोर इंटू वन फोर हो गया और ये two, four minus two two आ रहा है, यानी ये यहाँ पर हो जाएगा वाई स्क्वायर, ये माइनस से लिखा रहने देंगे, टू वाई की जगह क्या लिखेंगे, four y minus two y minus eight is equal to zero. Solve करें, minus four y minus minus plus two y minus eight is equal to zero. Y यहाँ पर कॉमन तो वाई माइनस फोर, टू यहाँ पर कॉमन तो y minus four is equal to zero. अब देखिए यहाँ y माइनस फोर, यहाँ y माइनस फोर, तो y माइनस फोर कॉमन ले लेंगे और y प्लस टू आ जाएगा। A इंटू बी अगर ज़ीरो है तो a ज़ीरो होगा या तो b ज़ीरो होगा। यहाँ से हो जाएगा y minus four is equal to zero और y plus two is equal to zero. यहाँ से y की वैल्यू फोर आ गई, यहाँ से y की वैल्यू माइनस टू आ गई और यहाँ पर y माइनस टू है और हमें पता है कि एज कभी भी निगेटिव नहीं होती, तो ये आंसर कट गया। यहाँ से आया y is equal to four, y की वैल्यू क्या आ गई, फोर आ गई। हमें क्या फाइंड करना था, find the present age of her son. हमें सिर्फ सन की एज फाइंड करनी है, तो ये दोनों सन है, इन दोनों की एज फाइंड करनी है। तो यहाँ पर हो गया ये फोर, ये हो गया फोर और इस सन की एज क्या हो जाएगी, यहाँ से देखें ये फोर हो गया तो फोर Four minus z is equal to one है। ये माइनस जेड उधर उधर गया प्लस हो जाएगा, ये प्लस में इधर गया minus four minus one three, तो जेड की वैल्यू यहाँ से आ गई थ्री। यानी बड़े वाले सन की एज है फोर ईयर, छोटे वाले सन की एज है थ्री ईयर। दोनों का एज डिफरेंस वन ईयर का है, ये फोर ये थ्री। आया समझ में? नोट कर लीजिए। सिक्स्थ क्वेश्चन है, ten years ago Amina's age was square of her sister's age. 11 years hence she will be 6 years older than her sister. Find the present age. तो यहाँ पर है अमीना और उसकी सिस्टर। यहाँ पर पहले हम लिखते हैं प्रेजेंट एज, प्रेजेंट एज। तो अमीना की प्रेजेंट एज मान लीजिए x है, तो सिस्टर की y, दोनों को लेट करते हैं। अमीना की x और सिस्टर की y हमने लेट किया। Ten years ago, ten years ago यानी दस साल पहले, दस साल पहले अमीना की x माइनस टेन और सिस्टर की y माइनस टेन हो जाएगी। क्या कह रहा है यहाँ पर? अमी ten years ago Amina's age was square of her sister age. Amina की एज उसकी सिस्टर का स्क्वायर हो जाएगा। ये रही सिस्टर की एज, ये रही अमीना की एज, ये अमीना की एज, ये सिस्टर की एज। तो अमीना की एज टेन इयर्स एगो का है ना, तो अमीना की एज क्या हो गई यहाँ पर, क्या हो गई, स्क्वायर हो गई अपने सिस्टर का, अपनी सिस्टर का ये स्क्वायर हो गई। ठीक है, अब दोनों को इक्वल दिखाना है तो किधर स्क्वायर करेंगे, छोटे वाले की तरफ, क्योंकि ये स्क्वायर है, इधर स्क्वायर कर देंगे तो ये और बड़ी हो जाएगी तो इक्वल हो ही नहीं पाएगा, इधर छोटा है तो इधर स्क्वायर कर देंगे। ये चीज समझ में आता है ना। नेक्स्ट देखें, इलेवन ईयर्स हेंस यानी इलेवन ईयर्स बाद, इलेवन ईयर्स हेंस यानी फ्यूचर की बात हो रही है, इलेवन ईयर्स बाद। अभी एक्स के हैं तो एक्स प्लस इलेवन, अभी वाई के हैं तो वाई प्लस इलेवन, ये हो गई इलेवन ईयर्स हेंस की age. She will be six years older than her sister. ग्यारह साल बाद अमीना अपने सिस्टर का सिक्स ईयर ज़्यादा रहेगी, तो इलेवन ईयर्स की एज ये रही।
इलेवन ईयर्स की एज है। अब ये क्या है अमीना, इलेवन ईयर्स बाद की एज है ये। अब यहाँ पर क्या है, अमीना छः साल बड़ी है, छः साल बड़ी है। दोनों को इक्वल दिखाना है, ये छः साल बड़ी है, दोनों को इक्वल दिखाना है तो सिक्स ईयर किधर ऐड करेंगे, छोटे वाले की तरफ, छोटे वाले की तरफ ऐड कर देंगे तो दोनों इक्वल हो गए। ये फर्स्ट इक्वेशन। बस आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए कि किधर हम स्क्वायर करेंगे, किधर ऐड करेंगे, इक्वेशन बनाना आ जाए तो सॉल्व करना आपको आता ही है। सॉल्व करें इसे तो यहाँ पर हो जाएगा x is equal to y plus eleven plus six minus eleven, ये और ये कैंसिल, x की वैल्यू आ गई y प्लस सिक्स, x की वैल्यू क्या आ गई यहाँ से y प्लस सिक्स, ठीक है। अब इस फर्स्ट वाले इक्वेशन में इसे पुट करेंगे तो y की जगह, x की जगह क्या लिखेंगे, y प्लस सिक्स, x की जगह y plus six minus ten, यहाँ पर है y माइनस टेन का होल स्क्वायर, y यहाँ पर करेंगे माइनस फोर आ जाएगा, a square plus b square minus two a b, ये हो गया। अब quadratic equation है तो एक तरफ क्या रहता है, जीरो रहता है ना, a square plus b square a x a x square plus b x plus c is equal to zero. ये प्लस में सब उधर चले जाएंगे, मतलब ये लेफ्ट, लेफ्ट हैंड साइड वाले राइट हैंड साइड में चले जाएंगे, तो ये हो गया, ये प्लस में उधर गया माइनस में, ये माइनस में उधर गया प्लस में, ये यहाँ पर हो गया। सॉल्व करें तो वाई स्क्वायर, इन दोनों का क्या आ जाएगा, minus twenty one y, hundred plus four one zero four is equal to zero, ये हो गया। फॉर्मूला लगाएं, फॉर्मूला क्या हो जाएगा, y is equal to minus b, minus b क्या है, minus twenty one plus minus under root b square यानी माइनस ट्वेंटी वन का square minus four into a into c, c क्या है one zero four upon two a यानी टू इंटू वन, ये हो गया। अब सॉल्व करें इसे तो minus minus twenty one plus में हो जाएगा, ट्वेंटी वन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी वन का स्क्वायर यानी वन और ये फोर और ये फोर यानी फोर फोर्टी वन, क्या हो जाएगा four forty one minus four four जो सिक्सटीन, वन फोर वन जो four upon two into one two, minus करेंगे तो इलेवन में से सिक्स गया फाइव आ गया, ये थ्री हुआ, थ्री में से वन गया टू हो गया और ये फोर में से फोर जीरो, ये यहाँ पर है।
अब एक बार प्लस और एक बार माइनस, अंडर रूट ट्वेंटी फाइव, यहाँ से क्या निकलेगा, फाइव निकलेगा। तो कहाँ पर लिखें, ये यहाँ पर y is equal to twenty one plus minus five upon two, एक बार प्लस और एक बार माइनस। तो y देखिए, एक बार प्लस करेंगे तो ट्वेंटी सिक्स बाय टू और एक बार माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा यहाँ पर, ये फाइव, ये सिक्स हो जाएगा और ये वन अपॉन टू। यहाँ से आ गया एट, यहाँ से आ जाएगा थर्टीन, यहाँ से एट आ गया और वहाँ से थर्टीन आ गया। सिक्सटी सिक्स फाइव इलेवन वन, ठीक है, ये चीज़ हुआ, समझ में आया। अब देखिए यहाँ y की वैल्यू कितनी आ रही है, थर्टीन आ रही है और एट आ रही है, दो वैल्यू आ रही है y की, थर्टीन और एट। इस सिस्टर की है थर्टीन और एट आ रही है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, अब देखिए y की दो वैल्यू है, थर्टीन और एट। अब चेक करते हैं कौन सा सही होगा। तो यहाँ पर देखिए, अब यहाँ से हम x भी दो आ जाएंगे, तो जब y हमारा यहाँ पर लिखें, x क्या है, y प्लस सिक्स, x क्या है, y plus six, y plus six. यहाँ से अगर y थर्टीन है, थर्टीन प्लस सिक्स नाइनटीन आ जाएगा। जब y थर्टीन है तो x क्या आएगा, नाइनटीन। यहाँ पर y क्या है, एट, x क्या आ जाएगा, एट प्लस सिक्स फोर्टीन। देखिए जब x नाइनटीन तो y थर्टीन, जब x फोर्टीन तो y एट, दो चीज़ें हैं। अब दोनों में से कौन सा सेट सही होगा ये यहाँ पर देखिए, x क्या आई है दोनों की, प्रेजेंट एज आई है, ठीक है, प्रेजेंट एज है। टेन ईयर्स एगो x माइनस टेन और y माइनस टेन है। तो यहाँ पर देखें तो x क्या है, फोर्टीन माइनस टेन और y क्या है यहाँ पर एट, एट माइनस टेन। यहाँ पर करेंगे फोर आ रहा है, यहाँ पर करेंगे माइनस टू आ रहा है। तो देखिए यहाँ पर इस वाले को हमने रखा है, यहाँ पर y को एट और x को फोर्टीन, y को एट, y को एट और x को फोर्टीन रखा। तो दस साल पहले अमीना चार साल की थी और sister minus two, minus two कैसे हो सकता है? दस साल पहले अमीना चार साल की और सिस्टर माइनस टू कैसे हो सकता है? ये पॉसिबल नहीं है ना। निगेटिव हो सकता है कभी एज? नहीं। दस साल पहले अगर अमीना चार साल की थी तो सिस्टर, सिस्टर माइनस टू की नहीं होगी। समझ में आया ना, निगेटिव नहीं हो सकता। तो ये जो ऑप्शन है हमारा ये कैंसिल हो गया। अब बचा क्या, ये वाला। तो x की वैल्यू नाइनटीन, y की वैल्यू थर्टी। देखिए जब दो एज आ जाए तो हमें क्या करना है, चेक कर लेना है।
समझ में आ रहा है ना क्या करना है, चेक कर लेना। तो यहाँ से x की वैल्यू आई 19, y की वैल्यू 13। X क्या लिया था हमने? अमीना, यानी अमीना की एज है 19 और सिस्टर की एज है 13। यही हो गए हमारे आंसर। नोट कर लीजिए। यहाँ से ये सिक्स क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम न्यू एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। Thank you for watching this lecture.